दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं Rcn Today. आप सभी का Rcn Today चैनल पर हार्दिक स्वागत है। अभी की latest update के बारे में बात करेंगे। हर एक जानकारी सबसे पहले मैं आप तक तो पहुंचाने का प्रयास करता हूं, वही जानकारी देता हूं जो पूर्ण सत्य होता है। वीडियो को पूरा देख लीजिए, गारंटेड कहता हूं कि आप मेरी बात से संतुष्ट होंगे और मेरी जानकारी कहीं भी शेयर कर दीजिए, गारंटेड है आपको कोई गलत कह नहीं पाएगा। इसलिए वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले मैं आपको बेहतरीन तैयारी के लिए सबसे सस्ता टेस्ट सीरीज बताने जा रहा हूं, जिसके माध्यम से आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम निकाल सकते हैं। क्या क्या है उस टेस्ट सीरीज में, आइए जान लेते हैं। अगर आप किसी भी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, भर्ती परीक्षा को क्वालिफाई करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी सरकारी नौकरी लगे, आपका सपना पूरा हो, किसी भी भर्ती परीक्षा में आपका सिलेक्शन हो जाए, तो टेक्स्ट बुक के द्वारा आपके लिए ज़बरदस्त मॉक टेस्ट तैयार किया गया है, टेस्ट सीरीज तैयार किया गया है। इस टेस्ट सीरीज के माध्यम से, मॉक टेस्ट के माध्यम से आप अपने नंबर को इंक्रीज करके किसी भर्ती परीक्षा में सफलता पा सकते हैं। बहुत ही सस्ता है, दो सौ उनहत्तर रुपये में आपको आजकल के ज़माने में कुछ नहीं मिलेगा। दो सौ उनहत्तर रुपये में आपको सात सौ से अधिक भर्ती परीक्षा की तैयारी करने का मौका मिल रहा है। सत्तर हज़ार प्लस मॉक टेस्ट मिलेगा। सत्तर हज़ार में अगर दस हज़ार क्वेश्चन आपके लिए हों, आपके लिए सबसे सेटेबल हों, तो गारंटेड कहता हूं कि आपका तो कहीं ना कहीं सेट होना गारंटी है, आपको नौकरी लगनी पक्की है। इसलिए आप इसे परचेज कर लें। RCN कूपन कोड का यूज़ करने पर आपको भारी डिस्काउंट मिलेगा। इसलिए जब भी परचेज करें तो RCN कूपन कोड का यूज़ करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हूं, अभी जाइए, देर मत करिए, परचेज कर लें। मुझे विश्वास है कि इस वीडियो को आपने शेयर कर दिया होगा, लाइक कर दिया होगा। एक कहावत है, कर भला तो हो भला। अगर आप किसी का भला करेंगे तो गारंटेड ईश्वर आपका भला करेगा। इसलिए लोगों का भला करने का प्रयास करें, स्वार्थवश वीडियो मत देखा करें, अपने स्वार्थ को सिद्ध ना करें, दूसरे के स्वार्थ को भी सिद्ध करने का प्रयास करें। तो आइए पहली खबर के बारे में बात कर लेते हैं। पहली खबर हरियाणा की है। हरियाणा से शुरुआत करेंगे, उसके बाद उत्तर प्रदेश सहित अन्य राज्यों की खबरें देंगे, जो कि आपके लिए जानना जरूरी है। सबसे पहले मैं बात करूंगा ग्रुप सी भर्ती को लेकर। आवेदन में अपडेशन के लिए सात दिन का मौका मिलेगा। ग्रुप सी की भर्ती परीक्षाओं के लिए नया शेड्यूल जारी होगा, जिसके संबंध में हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष खदरी ने कहा है। खदरी के बारे में आप लोग जानते होंगे, खदरी बहुत ही अच्छे चेयरमैन हैं और खदरी के द्वारा जो भी कहा जाता है सौ फीसदी ऑथेंटिक कहा जाता है। चेयरमैन का नाम है भोपाल सिंह खदरी। खदरी खदरी मैं इसलिए कहता हूं कि उनकी बात बहुत प्यारी लगती है। तो ऐसे ही अध्यक्ष की ज़रूरत है जो त्वरित निर्णय ले। अन्य जगहों पर देखता हूं घाल मेल करने लगते हैं, बातों को उलझा उलझा कर रखते हैं, जो कहते होता नहीं है, और भोपाल सिंह खदरी जो कहते हैं वह होता है। इसलिए आप वेट करिए, सात दिन अतिरिक्त मौका आपको मिलने वाला है। जो मुझे जानकारी प्राप्त हुई कि आवेदन में अपडेशन के लिए सात दिन मिलेंगे। ग्रुप सी की भर्ती परीक्षाओं के लिए नया शेड्यूल भी जारी किया जाएगा।
अब हम बात करते हैं सहायक अभियंता भर्ती को लेकर। देखिए, सहायक अभियंता भर्ती के संबंध में आप लोग बार बार पूछते रहते हैं और मांग भी चल रही है। मैं आपको बता दूं, उत्तर प्रदेश इंजीनियर एसोसिएशन के महासचिव इंजीनियर आशीष यादव ने कहा कि सीधी भर्ती प्रक्रिया के माध्यम से सहायक अभियंताओं की भर्ती हर साल होनी चाहिए, जिससे काम सुचारू रूप से चले, काम में बाधा ना आए। इसके संबंध में मुख्यमंत्री को पत्र लिखा गया है। अब इस पर मुख्यमंत्री जी क्या निर्णय लेते हैं देखने वाली बात होगी। वैसे मैं आपको बता दूं, आपके लिए 2023 और 24 का समय बहुत ही महत्वपूर्ण है। जेई की भर्ती आपको देखने को मिलेगी, यह हम मुझे जानकारी है, मेरी जानकारी के अनुसार। एई की भर्ती भी देखने को मिलेगी, या मेरी जानकारी के अनुसार। लेकिन अभी यह कंफर्म नहीं हो पाया है कि 2023 में विज्ञापन आएगा या 24 में, लेकिन 23 और 24 का टारगेट रखा गया है। अब हम बात करते हैं नई भर्ती को लेकर। कैंसर संस्थान में नई भर्ती होने जा रही है। अगर आप उस योग्य हैं तो उस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। आपको बता दें कि कैंसर संस्थान और पीजीआई में पैरामेडिकल स्टाफ, टेक्नीशियन और दूसरे संवर्ग के कर्मचारियों की भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी, जिसके संबंध में आज के समाचार पत्र में बताया गया है। आपको बता दें कि 503 पद भरे जाएंगे। किसके? निदेशक का कहना है कि कल्याण सिंह कैंसर संस्थान में 503 खाली पद भरे जाएंगे। तैयारी अंतिम दौर में है। माह अंत में विज्ञापन जारी होने की उम्मीद है। तो माह अंत में नहीं आएगा दोस्तों, जून माह में विज्ञापन आपको देखने को मिल जाएगा। आपको बता दें, हालांकि पीजीआई अब तक तीन चरणों में करीब 1800 से अधिक पदों पर भर्ती कर चुका है। तो कुल मिलाकर 700 नियमित पद अब भी खाली हैं, उनको भी भरने का प्लान चल रहा है। अगली खबर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की है। बहुत ही महत्वपूर्ण खबर है। हर आयोग और बोर्ड को यही वर्क करना चाहिए जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग करने जा रहा है। हर भर्ती में अभ्यर्थन वापसी के आवेदन लेने की तैयारी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग कर रहा है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का मानना है कि पद खाली रह जाते हैं, लेकिन जब उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग को लगेगा कि नहीं, इस भर्ती परीक्षा में जो स्टूडेंट हैं उसमें से कई लोग अन्य जगहों पर सिलेक्टेड हैं और इस भर्ती में पद खाली हो सकते हैं, तो आयोग अभ्यर्थन वापसी का नोटिस जारी करेगा, जिससे जो लोग इस भर्ती में शामिल नहीं होना चाहते, कहीं और चयनित हो गए हैं, वे अपना अभ्यर्थन वापस ले लें, उनकी जगह पर किसी अन्य व्यक्ति का चयन हो जाए, किसी अन्य अभ्यर्थी का चयन हो जाए। तो दोस्तों, यह पहल बहुत ही अच्छी है। इसी तरह का वर्क सभी आयोग और बोर्ड को करना चाहिए। अब हम बात करेंगे नए शिक्षा सेवा आयोग के गठन को लेकर। आपको याद होना चाहिए, क्योंकि गारंटी से जानकारी देता हूं, डंके की चोट पर जानकारी देता हूं। इसी चैनल के माध्यम से आपको बताया गया था कि नए शिक्षा सेवा आयोग का गठन चुनाव के बाद स्टार्ट होगा, सभी लोग चुनाव में व्यस्त हैं। अगर आपको विश्वास नहीं है तो एक महीना के अंदर का सारा वीडियो देख लीजिए जिसमें नए शिक्षा सेवा आयोग के गठन का जिक्र है, उसमें मेरे द्वारा ही बताया गया और किसी भी चैनल पर आपको इस प्रकार की जानकारी नहीं मिलेगी जो डंके की चोट पर। कुछ मेरी बातें कड़वी लग सकती हैं, कुछ समय के लिए आपको बुरी लग सकती हैं, कुछ समय के लिए आप कमेंट बॉक्स में कुछ भी कह सकते हो, लेकिन बाद में आपको पछतावा होगा मैंने गलत कर दिया, मुझे ऐसा नहीं बोलना था। इसलिए मैं कहता हूं आप किसी के भ्रमजाल में ना फंसे, गारंटेड कहता हूं जो बताऊंगा होगा वही। अगर कोई परिवर्तन होता है तो उसके संबंध में भी मैं आपको बताऊंगा क्यों परिवर्तन हुआ, जिससे आप मेरी बात से संतुष्ट होंगे और आपको समय समय पर सही जानकारी मिलेगी। प्रदेश में शिक्षक भर्ती के लिए उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन की प्रक्रिया यूं तो 2017 से चल रही है, लेकिन हर हाल के दिनों में मैं बात करूं तो मैं आपको बता दूं यह प्रक्रिया लगातार डिले होती रही है। अब जो तैयारी चल रही है कि जैसे ही चुनाव समाप्त हो, सीएम के सामने जल्द ही किया जाए संशोधन प्रस्ताव। अब पेश करने के बाद सीएम उस पर मोहर लगाएंगे और आयोग के गठन की प्रक्रिया फास्ट हो जाएगी। इसी चैनल के माध्यम से बताया गया था तीन से छः महीने लगेंगे आयोग के गठन में। आज के तीन महीने पहले दोस्तों देख लेना, अगर तीन से छः महीने ना निकल ना लगे तो इस चैनल को अनसब्सक्राइब करके चले जाना, इन इस चैनल को अनसब्सक्राइब करके चले जाना। जो प्रस्ताव पर मुहर लगाएंगे उनको भी नहीं पता तो भैया छः महीना लगेगा। हाँ सही बता रहा हूँ, गारंटेड डंके की चोट पर। अब बात करता हूँ पाँच हज़ार पदों पर भर्ती ठप। नए शिक्षा सेवा आयोग के गठन को लेकर सारी प्रक्रियाएं फंसी पड़ी हैं। आपको बता दें, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग की लंबित भर्ती प्रक्रिया पर चिंता जताकर नौकरियों का इंतजार कर अभ्यर्थियों की उम्मीदें बढ़ा दी हैं। हालत यह है कि प्रदेश में शिक्षक भर्ती का सपना देख रहे अभ्यर्थी काफ़ी परेशान हैं। करीब 14 लाख अभ्यर्थियों का इंतजार खत्म नहीं हो रहा है। उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग और माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड को अगर माने तो 5000 भर्तियां लंबित पड़ी हैं। इन भर्तियों को नए शिक्षा सेवा आयोग के गठन के बाद ही करने की तैयारी है। मैं आपको बताना चाहता हूं यह भर्तियां कब से शुरू होंगी। इन भर्तियों पर वर्क दो महीने बाद शुरू होगा, क्योंकि नए शिक्षा सेवा आयोग के गठन में डेढ़ से दो महीने का वक्त अभी और लगेगा। चुनाव के बाद इस पर प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। डेढ़ से दो महीने में यह आयोग अस्तित्व में आ सकता है। उसके बाद यह भर्ती आगे बढ़ेगी। गारंटेड कहता हूं कि 2024 में यह भर्ती चली जाएगी। हो सकता है लोकसभा चुनाव के आदर्श आचार संहिता के कारण यह भर्ती और फंसे। गारंटेड जानकारी, डंके की चोट पर जानकारी। दोस्तों बातों को ध्यान से सुना करिए, जो बता रहा हूं इस तरह की जानकारी कोई नहीं देगा।
अब हम बात करेंगे लेखपाल भर्ती को लेकर। उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती का परिणाम जब से जारी हुआ है तब से हंगामा शुरू हो गया है। कुछ लोग कहते हैं यार आप फालतू बात करते हो, आपको जानकारी नहीं रहती, पहले स्टडी करके आओ तब यहाँ पर बात करो। क्या स्टडी करो? जिसकी जो मेरिट बननी थी वो बन चुकी है, जितना जिसको नंबर मिलना था वो मिल चुका है। कोई 80 पाए होगा, कोई बयासी, कोई तिरासी, कोई चौरासी, कोई पचासी, कोई छियासी। आप कहते हो कि जो लोग अन्य भर्ती परीक्षा में सिलेक्ट हो गए हैं वे जो है डीबी के लिए ना जाएं। क्या गारंटी लेते हो कि कटाप 80 जा रहा है तो 80 प्लस वाले ही अपना जो है डीबी को स्किप करेंगे? मैं आपको बता दूं, जो नौकरी पीरियड में होगा उसमें से सत्तानवे प्रतिशत लोगों का 80 से कम ही नंबर होगा, 80 से कम नंबर हो, क्योंकि उनको पढ़ाई का समय नहीं मिलता है। कोई ऐसी प्रोफेशनल नौकरी, ऑफिशियल नौकरी नहीं कर रहे हैं जिससे उनको पढ़ाई का मौका मिले। फील्ड की नौकरी में पढ़ने का चांस कम होता है, नापो जोखो काम करो, इधर उधर दौड़ो, यहाँ वहाँ जाओ, इससे पढ़ाई में थोड़ा बाधा उत्पन्न होती है। जिनके 80 प्लस हैं वह वही स्टूडेंट हैं जो दिन रात कमरे में बैठकर पढ़ाई करते हैं, अपनी तैयारी पर फोकस कर रहे हैं, उन्हें नौकरी चाहिए, नौकरी चाहिए, नौकरी चाहिए, वही लोग दिन रात पढ़ाई कर रहे हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो पंद्रह हज़ार संदिग्ध है, मैं नहीं कह रहा हूँ, या एसटीएफ के बारे में आपको समाचार पत्र के माध्यम से जानकारी मिला था। रितु सिंह जैसा रिजल्ट जारी कर दिया गया, कहा गया स्कूल वाले ने तो बताया ही नहीं, स्कूल वाले ने कोई रिपोर्ट ही नहीं दिया। मैं आपको गारंटेड कहता हूँ, जिसकी मेरिट बननी थी बन गई है, जिसके जो नंबर मिलने थे मिल गए हैं। आपको अस्सी मिलेंगे, किसी पचासी, किसी को तिरासी। अगर अस्सी प्लस मेरिट जा रहा है और सतहत्तर, अठहत्तर, उन्यासी वाले अगर डीबी स्किप कर रहे हैं तो उसका क्या फायदा। और 500-800 लोगों का डीबी स्किप करने से कुछ नहीं होगा। नौटंकी फैला रहे हैं, नौटंकी। जब फाइनल रिजल्ट आएगा तब सबकी नौटंकी झड़ जाएगी। आप कहोगे अरे भैया ये क्या हो गया, इतना मेरिट कैसे चली गई। गारंटेड कहता हूं, डंके की चोट पर कहता हूं, इतना याद रखना, मैं बोल दे रहा हूं तो होगा। अगर मेरिट उन्यासी, अस्सी, इक्यासी, बयासी, तिरासी चली गई तो क्या करोगे? तो लेखपाल भर्ती दोबारा नहीं आएगी और ना होगी। और मैं आप सभी को बताना चाहता हूं, इतना याद रखना, जो आज तक बोला हूं, थोड़ा समय लगा है, शुरू में आपको नाराजगी हुई है, लेकिन बाद में वही हकीकत हुआ है। पेट के संबंध में बोला था, रोओगे। क्यों रोओगे? वेबसाइट देखोगे, आवेदन करने का मौका नहीं मिलेगा। और जब भर्ती आएगी तो कटाप कटाप पूछोगे, सर कटाप कितना जाएगा, कटाप कितना जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाने के बावजूद आपको इस बात का विश्वास नहीं होगा कि आप मुख्य परीक्षा में बैठने को पाओगे। आज वही दशा आप लोगों की है। तो इतना याद रखना, जो बता दे रहा हूं वह सत्य है, इतना अटल सत्य बता रहा हूं, उतना कोई बताएगा नहीं।
अब हम बात करेंगे वीडियो एग्जाम को लेकर। लोग कह रहे वीडियो एग्जाम का कट ऑफ आपने कैसे बता दिया, आपके पास इतनी अकल कहाँ से आ गई, बिना परीक्षा के कट ऑफ बता देते हो। हाँ बता सकता हूँ, बिना परीक्षा के कट ऑफ गारंटेड बता सकता हूँ, संभावित कट ऑफ बता सकता हूँ। कैसे बता सकता हूँ सुन लीजिए। आपको मालूम होगा जब जांच हुआ तो किस आधार पर भर्ती परीक्षा को रद्द किया गया था। तेरह सौ प्लस जो है उनकी कोई लिस्ट आपके पास आई है जो कि बाहर कर दिए गए हैं? बच्चे इसी पर मांग कर रहे हैं कि जो तेरह सौ कुछ है उनकी लिस्ट जारी की जाए, उन्हें बाहर किया जाए, नहीं तो तेरह सौ प्लस का तो कट ऑफ बन के तैयार है। बाकी में बंटवारा है ना, बाकी में लड़ाई है ना, तो बताइए कट ऑफ कितना जाएगा, आप ही बताओ, पहले से ज्यादा जाएगा या कम जाएगा? ज्ञान वहीं तक रखना चाहिए जितना आपको जानकारी हो। कमेंट बॉक्स में भद्दे कमेंट नहीं करना चाहिए। पहले स्टडी करके आप लोग आओ। जो लोग इस तरह के कमेंट करते हैं उन सबसे कह रहा हूं आप लोग आओ। क्या गारंटी है तेरह सौ निकाल दिए गए हैं, बड़े बड़े ग्रुप चलाए जा रहे हैं, व्यवस्था किया जा रहा है उसमें। पहले जाके पता करना, बात गलत निकले जो कहोगे तो चैनल पे वीडियो इस संबंध में बनाना छोड़ दूंगा, बाकी आपकी मर्जी। तो इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, वीडियो को शेयर करके जाना। पूरा वीडियो सुनने के लिए दिल से धन्यवाद।